नमस्कार साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel PUBLIC CARRIER में। दोस्तों यूपी जीके स्पेशल से एक और उपयोगी टेस्ट, टेस्ट नंबर रहेगा 4, ठीक है। तो टेस्ट नंबर कितना, 4। आज की इस वीडियो में भी आप सभी से 40 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन में डिस्कस करने वाला हूं। ये वीडियो आपके प्रत्येक एग्ज़ाम जिसमें यूपी से जीके पूछी जाती है, जैसे कि लोअर पीसीएस, ठीक है, UP lower PCS, UP Lekhpal, jail warden, UPPOLICE, UPSI, इन सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा खास है। चलिए 40 क्वेश्चन है तो लगभग हम 16 से 17 मिनट का समय लेंगे और इतने ही टाइम के अंदर आप सभी को ये क्वेश्चन डिस्कस करा दिए जाएंगे। क्वेश्चन का मोड रहेगा एमसीक्यू, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे, बहुविकल्पीय टाइप। प्रत्येक मतलब प्रत्येक क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको 6 से 7 सेकंड का मैं समय दूंगा। इतने ही टाइम के पीरियड में आपको भी अपने जवाब हमें भेजने हैं तो भेज सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों वीडियो को। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ऐसी ही लेटेस्ट वीडियोस रोज़ाना पाने के लिए। दोस्तों इस वीडियो के साथ साथ आप सभी को बता दूं, सामान्य हिंदी एक वीडियो लगातार आ रही है प्रैक्टिस सेट के रूप में, ठीक है, और यूपी जीके स्पेशल ही चली रही है। और रात को 9 बजे क्लास आती है हमारी जीके से, जिसमें प्रत्येक दिन हम 40 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के लिए लेकर आते हैं। चलिए आज की वीडियो का सबसे पहला क्वेश्चन है, Uttarpradesh के किस स्थान पर गन्ने की खोई से कार्ड बोर्ड बनाया जाता है? तो कहाँ पर गन्ने की खोई से कार्ड बोर्ड बनाया जाता है? Uttarpradesh में। Uttarpradesh की राजधानी लखनऊ है, आप लोग जानते होंगे, ठीक है। Uttarpradesh के मुख्यमंत्री Yogi adhaytanath, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं। Uttarpradesh गन्ना उत्पादन में सबसे अग्रणी है, सबसे पहले स्थान में, ठीक है, और गुड़ उत्पादन में भी सबसे पहले स्थान पर है, ठीक है। गेहूं के उत्पादन में भी दोस्तों Uttarpradesh सबसे पहले नंबर पर है और प्रति हेक्टेयर में पंजाब सबसे ऊपर है। तो भाई Uttarpradesh में किस स्थान पर गन्ने की खोई से कार्डबोर्ड बनाए जाते हैं? इसके लिए राइट आंसर यदि आपने दिया है मेरठ, तो बिल्कुल सही आंसर है दोस्तों। मेरठ और Allahabad वो नगर हैं जो कि खेल के सामान के लिए भी प्रसिद्ध हैं, याद रखिएगा मेरठ, ठीक है। तो मेरठ में गन्ने की खोई से ही कार्डबोर्ड तैयार कर दिए जाते हैं। चलिए अगला सवाल डिस्कस करेंगे, सवाल नंबर 2 है, तेल शोधक कारखाना प्रदेश के किस नगर में स्थित है? ठीक है, तेल शोधक कारखाना। सवाल नंबर 2, देखते हैं 40 में से कितने सही कर पाओगे आप लोग। तेल शोधक कारखाना दोस्तों Uttarpradesh के किस नगर में है? राइट आंसर है मथुरा में। मथुरा को श्री कृष्ण की जन्मस्थली भी कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। मथुरा का प्रेम मंदिर सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है, आपने सुना होगा। प्रेम मंदिर कहाँ है दोस्तों? मथुरा में है, याद रखिएगा, ठीक है। क्लियर हो गया भाई। तेल शोधक कारखाना कहाँ पर है? मथुरा में है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर इसका था। सवाल नंबर तीन देखेंगे अब हम। Uttarpradesh का कौन सा नगर ताला उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? ताला उद्योग के लिए कौन सा नगर प्रसिद्ध है? भाई आगरा ताजनगरी के लिए प्रसिद्ध हो गया, ठीक है। ऐसे ही ताला उद्योग के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? और गाजियाबाद एक औद्योगिक नगर है ही, ठीक है भाई। चलिए, तो सवाल नंबर तीन का राइट आंसर है बी ऑप्शन। अलीगढ़ को दोस्तों ताला नगरी के नाम से जानते हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल इसका राइट आंसर है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट करके आप लोग इन क्वेश्चनों को याद रखेंगे। अगला सवाल करेंगे सवाल नंबर चार, Uttarpradesh का कौन सा नगर श्री राम की जन्म स्थली है? अभी अभी हाल ही में आपको पता है कि अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण कार्य जो है उसका प्रारंभ कर दिया गया है और श्री नरेंद्र दामोदर दास Modi के द्वारा ही, ठीक है, 2020 में ही उसका मतलब उस कार्य का शिलान्यास किया गया है। तो जो राम जन्मभूमि है, ठीक है, पहले तो वो बताइए वो कौन सा नगर है राम की जन्मस्थली। साथ साथ ये भी बताइए आप लोग मुझे कमेंट करके कि अयोध्या में जो राम मंदिर का शिलान्यास नरेंद्र Modi ने किया है वो कब किया है, किस डेट में किया है, ठीक है भाई। तो Uttarpradesh का कौन सा नगर श्री राम की जन्मस्थली है? वो है अयोध्या, ठीक है। तो अयोध्या में अयोध्या का दोस्तों प्राचीन नाम अयाजस्या भी था। तो बिल्कुल सही आंसर इसका हो जाएगा आपका चार नंबर का सी ऑप्शन अयोध्या, ठीक है भाई। अयोध्या सरयू नदी के किनारे पर स्थित है। अगला क्वेश्चन करेंगे, प्रसिद्ध आनंद भवन प्रदेश के किस नगर में स्थित है? सवाल नंबर पाँच, प्रसिद्ध आनंद भवन, ठीक है। आनंद भवन का निर्माण किसने कराया था? मोतीलाल नेहरू ने, ठीक है। चलिए, तो आनंद भवन जो है ये किस नगर में स्थित है? सही आंसर है दोस्तों इसके लिए Allahabad प्रयागराज। और Allahabad का नया नाम है प्रयागराज, यहाँ पर ही है आनंद भवन, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर है सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे नेक्स्ट, प्रदेश के, ठीक है, प्रदेश के निम्न में से किस नगर में कुंभ मेला लगता है? कुंभ मेला कहाँ पर लगता है दोस्तों? आप लोगों को पता है बारह वर्ष के अंतराल पर लगता है।
चलिए सही आंसर दोस्तों Allahabad में लगता है। Allahabad का नया नाम प्रयागराज। प्रयागराज, उज्जैन और नासिक, ये तीन स्थान मैंने बता दिए हैं जहां पर कुंभ मेला लगता है, ठीक है। चलिए चौथा भी बता देता हूँ, हरिद्वार, ठीक है। तो चार जगह लगता है, उज्जैन, नासिक, हरिद्वार और Allahabad, इन चार जगह कुंभ मेला लगता है, ठीक है। तो राइट आंसर है भाई आपसे पूछा जा सकता है, बी ऑप्शन सही है इसका। सवाल नंबर सात, जोधाबाई का महल प्रदेश के किस नगर में स्थित है? सवाल नंबर सात, अकबर की रानी थी ना जोधाबाई, ठीक है। तो जोधाबाई का महल प्रदेश के किस नगर में स्थित है? सही आंसर है फतेहपुर सीकरी में स्थित है, सी ऑप्शन सही है, ठीक है भाई। जोधाबाई का महल प्रदेश के कहाँ पर है? तो फतेहपुर सीकरी में है। अगला सवाल करेंगे, Uttarpradesh का कौन सा नगर श्री कृष्ण की जन्म स्थली है? श्री कृष्ण की जन्म स्थली कौन सा नगर है? सही आंसर है इसके लिए मथुरा है, ठीक है। और मथुरा को दोस्तों श्री कृष्ण जन्मस्थली तो कहते ही हैं, यहाँ पर तेल शोधक कारखाना भी है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, नाइन नंबर, Uttarpradesh के किस क्षेत्र में थारू जनजाति निवास करती है? ये क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट करके इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। Uttarpradesh के किस क्षेत्र में थारू जनजाति निवास करती है? राइट आंसर रहेगा इसके लिए सी ऑप्शन, तराई के क्षेत्र में निवास करती है, सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर इसके लिए हो जाएगा। दस क्वेश्चन होते ही आप लोग बताएंगे कि कितने सही हो गए। कर्णवास प्रदेश के किस जिले में स्थित है? कर्णवास प्रदेश के किस जिले में स्थित है? सवाल नंबर दस, सही आंसर दोस्तों कर्णवास बुलंदशहर के जिले में स्थित है, डी ऑप्शन सही है, ठीक है भाई। तो Uttarpradesh में कुल मिलाकर 75 डिस्ट्रिक्ट हैं, 404 विधानसभा की सीट हैं, 100 सीटें दोस्तों Uttarpradesh में विधान परिषद की हैं, याद रखिएगा। अगला सवाल है, Uttarpradesh में सैनिक कल्याण व पुनर्वास निदेशालय की स्थापना कब की गई? Uttarpradesh में सैनिक कल्याण व पुनर्वास निदेशालय की स्थापना कब की गई? सवाल नंबर ग्यारह, सही आंसर है उन्नीस सौ बहत्तर में की गई थी सैनिक कल्याण व पुनर् मतलब पुनर्वास निदेशालय की स्थापना। अगला सवाल करेंगे, Uttarpradesh में ऑपरेशन ग्रीन कब लागू किया गया? आप लोग मुझे बताएंगे ऑपरेशन ग्रीन किससे संबंधित है? क्वेश्चन का आंसर आप भी बताएंगे भाई, प्रत्येक क्वेश्चन का जो भी पूछूंगा। Uttarpradesh में ऑपरेशन ग्रीन कब लागू किया गया और ऑपरेशन ग्रीन किससे संबंधित है, आप लोग कमेंट करके बताइए। सवाल नंबर बारह है, सही आंसर दोस्तों इसके लिए बी ऑप्शन, एक जुलाई 2005 को Uttarpradesh में ऑपरेशन ग्रीन शुरू किया गया। अगला क्वेश्चन, Uttarpradesh में दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र कहाँ पर है? Uttarpradesh में दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र है इनमें से कहाँ पर है? सही आंसर दोस्तों उसके लिए बी ऑप्शन बरेली में है दिया सला मतलब दिया सलाई उद्योग। अगला सवाल करेंगे, Uttarpradesh में भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान जहां स्थापित किया गया है वह जगह है, तो कहां पर स्थापित किया गया है सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान? सवाल नंबर चौदह। सही आंसर दोस्तों इसके लिए डी ऑप्शन Allahabad में सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान विकसित किया गया। अगला सवाल करेंगे, Uttarpradesh में कृत्रिम रबड़ का कारखाना कहाँ पर है? Uttarpradesh में कृत्रिम रबड़ का कारखाना कहाँ पर अवस्थित है? सही आंसर हो जाएगा गाजियाबाद में, ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला क्वेश्चन, Uttarpradesh का प्रमुख लोकगीत कौन सा है? Uttarpradesh का प्रमुख लोक नृत्य दोस्तों कौन सा है? नौटंकी बोल सकते हैं, ठीक है, नौटंकी। और एक ये पूछा जाता है कथक कहाँ का लोक नृत्य है, तो आप कहेंगे उत्तर भारत का, ठीक है भाई। तो Uttarpradesh का प्रमुख लोकगीत कौन सा है? सोलह का सही आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन बिरहा है, ठीक है भाई। तो अब तक देख लीजिए सोलह में से कितने सही हो गए। अगला क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, Uttarpradesh में किसान बही योजना कब लागू की गई? सवाल नंबर सत्रह, किसान बही योजना तो 1955 में दोस्तों लागू की गई थी किसान बही योजना, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला सवाल करेंगे, जनपद प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम का आरंभ कब हुआ? जनपद यानी जिले लेवल पर जनपद प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम का आरंभ कब हुआ? सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौरानवे में जनपद प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम आरंभ हुआ। अगला सवाल, Uttarpradesh की सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसल है? सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसल, सही आंसर है गन्ना। सी ऑप्शन में जवाब दिया है तो बिल्कुल सही आंसर है। गन्ना उत्पादन में भारत में Uttarpradesh सबसे अग्रणी है। अगला सवाल, Uttarpradesh में परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ पर स्थित है? परमाणु ऊर्जा केंद्र, सही आंसर है Uttarpradesh के डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर में नरौरा परमाणु संयंत्र जो है दोस्तों ये Uttarpradesh का प्रमुख ऊर्जा परमाणु केंद्र है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में विरसू, पांचोई व दिया उत्सव किस जनजाति के द्वारा मनाया जाता है? ठीक है, राज्य में विरसू, पंचोई, दिया उत्सव यानी दिया उत्सव किस जनजाति के द्वारा मनाया मनाया जाता है?
सही आंसर है जौनसारी जनजाति के द्वारा। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल करेंगे, Uttarpradesh में भोटिया जनजाति किन क्षेत्रों में निवास करती है? सवाल नंबर 22। सही आंसर है पर्वतीय क्षेत्रों में, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला सवाल करेंगे, Uttarpradesh के किस जिले में थारू जनजाति सर्वाधिक जनसंख्या में निवास करती है? सही आंसर है सी ऑप्शन, गोरखपुर में थारू जनजाति सर्वाधिक संख्या में निवास करती है, सी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन करेंगे नेक्स्ट, जौनसारी जनजाति द्वारा किए जाने वाला लोक नृत्य कौन सा है? या फिर जौनसारी जनजाति द्वारा किए जाने वाला नृत्य है? सही आंसर है गमसू भी है, झेला भी है, रासो भी है, यानी कि उपरोक्त सभी सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल, भुइया व बुनिया नामक जनजाति राज्य के किस जिले में निवास करती है? भुइया व बुनिया नामक जनजाति। सही आंसर हो जाएगा सोनभद्र में निवास करती है, सी ऑप्शन सही है। 25 हो गए, कितने सही हैं बता दीजिए। Uttarpradesh की किस जनजाति द्वारा माघ, खिचड़ी, गुड़िया, बजहर, होली त्योहार मनाया जाता है? सही आंसर थारू। तो Uttarpradesh की थारू जनजाति के द्वारा माघ, खिचड़ी, गुड़िया, बजहर, होली त्योहार मनाए जाते हैं। अगला सवाल करेंगे नेक्स्ट, राणा, कठरिया व डोगरा, ठीक है, राणा, कठरिया, डोगरा नामक जनजाति राज्य मतलब जनजातियां हैं दोस्तों, राज्य के किस जनजाति की उपजातियां हैं? ये जो राणा है, कठरिया व डोगरा नामक जनजातियां हैं, ये राज्य की किस जनजाति का या फिर जनजाति की उपजातियां हैं? सही आंसर है थारू, सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर इसके लिए हो जाएगा। सवाल नंबर 28 करेंगे, Uttarpradesh में न्यूनतम जनसंख्या वाली जाति यानी कि कम जनसंख्या वाली जाति कौन सी है? सवाल नंबर 28। सही आंसर हो जाएगा बनरावत, ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर इसका हो जाएगा, न्यूनतम जनसंख्या वाली ये जाति है। अगला, Uttarpradesh में बुद्ध की पहली मूर्ति निर्मित हुई, तो किस कला शैली में Uttarpradesh में बुद्ध की पहली मूर्ति निर्मित हुई थी? सही आंसर है मथुरा कला शैली में, ठीक है, मथुरा कला शैली में Uttarpradesh में बुद्ध की जो जनजाति थी ना, सॉरी बुद्ध की जो पहली मूर्ति थी वो निर्मित हुई। अगला सवाल करेंगे नेक्स्ट, निम्न में से साटक वस्त्र निर्माण का प्रमुख केंद्र कौन सा था? साटक वस्त्र निर्माण का प्रमुख केंद्र, सवाल नंबर 30।
सही आंसर है वाराणसी है दोस्तों, Uttarpradesh में। ठीक है, साटक वस्त्र निर्माण का प्रमुख केंद्र। अगला क्वेश्चन है, बांसखेड़ा अभिलेख का संबंध किस शासक से है? सही आंसर है दोस्तों हर्षवर्धन। ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शासक रोहेलखंड का संस्थापक है? तो कौन सा संस्थापक है जो रोहेलखंड का संस्थापक है? सही आंसर हो जाएगा अली मोहम्मद खान, बी ऑप्शन सही है भाई। अगला क्वेश्चन करेंगे, निम्न में से किसने अयोध्या अभिलेख प्रचलित करवाया था? ठीक है, किसने अयोध्या अभिलेख प्रचलित करवाया था? सवाल नंबर 33। सही आंसर है दोस्तों इसका धनदेव ने। ठीक है, धनदेव ने अयोध्या नामक जो अभिलेख था वो प्रचलित करवाया था। अगला क्वेश्चन, राज्य में पुरापाषाण कालीन सभ्यता के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? पुरापाषाण कालीन सभ्यता के साक्ष्य। सही आंसर चकिया चंदौली, सिंगरौली घाटी सोनभद्र, बेलन घाटी Allahabad, यानी कि उपरोक्त सभी से जो पुरापाषाणकालीन सभ्यता है उसके साक्ष्य मिले हैं। अगला क्वेश्चन, किस कला शैली में बुद्ध की प्रतिमा पहली बार विकसित हुई थी या फिर पहली बार उसका विकास हुआ था? अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था। 35 नंबर क्वेश्चन, राइट आंसर है मथुरा कला शैली में बुद्ध की प्रथम जो प्रतिमा थी वो उसका विकास हुआ था। अगला क्वेश्चन, अयोध्या को प्राचीन काल में किस नाम से जाना जाता था? सही आंसर है दोस्तों डी ऑप्शन आयाजस्या के नाम से, डी ऑप्शन सही है। ठीक है भाई, तो डी ऑप्शन बिल्कुल इसके लिए सही आंसर हो जाएगा। 37 नंबर क्वेश्चन है, Uttarpradesh में किस घाटी से मातृदेवी की प्रतिमा मिली है? सही आंसर है इसके लिए चकिया घाटी से Uttarpradesh में मातृदेवी की प्रतिमा मिली है। अगला क्वेश्चन करेंगे, Uttarpradesh में बेलन घाटी की खुदाई किसके निर्देशन में हुई थी? सही आंसर है जी आर शर्मा के नेतृत्व में हुई थी। ठीक है, बेलन घाटी की खुदाई। अगला क्वेश्चन, Uttarpradesh में पुरापाषाण कालीन सभ्यता में अधिकतर उपकरण बनाए गए, तो किससे बनाए गए थे पुरापाषाण कालीन सभ्यता में? सही आंसर हो जाएगा क्वार्टाइज पत्थरों से। ठीक है, क्वार्टाइज पत्थरों से Uttarpradesh में पुरापाषाणकालीन सभ्यता के अधिकतर औजार बनाए गए थे। अगला क्वेश्चन करेंगे, लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, प्राचीन काल में सूरसेन महाजनपद की राजधानी कहाँ पर थी? ठीक है, तो प्राचीन काल में सूरसेन महाजनपद की राजधानी कहाँ पर थी?
भाई सही आंसर है इसके लिए प्राचीन काल में सूरसेन महाजनपद की राजधानी मथुरा थी। बी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, तो आज के 40 क्वेश्चनों का टेस्ट हो चुका है। अब आप मुझे बताइए कि, कि सबसे ज़्यादा नंबर किसके आए हैं, कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट वीडियो में मैं उसका नाम ज़रूर बोलूँगा। चलिए आज की वीडियो के जो नाम है वो मैं बोल देता हूँ जिन्होंने पिछली वीडियो में टॉप किया था। तो वे पिछली वीडियो के टॉप स्कोरर थे संदीप सरोज, जिन्होंने 29 नंबर दोस्तों इसमें प्राप्त किए थे। ठीक है, दूसरा टॉपर था दोस्तों राम अभिलाष, ठीक है, राम अभिलाष जी, जिन्होंने 32 सही किए थे। तीसरा जो टॉपर थे दोस्तों वो थे सूरज चौधरी, जिनके 36 नंबर थे। और चौथे जो टॉपर थे वो थे मिस अनीसा, ठीक है, मिस अनीसा, जिनके 33 नंबर थे। तो ये टॉपर थे। ठीक है भाई, यदि आप भी अपना नाम बुलवाना चाहते हैं तो अपना स्कोर हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारे भी इतने सही हुए हैं। नेक्स्ट वीडियो में आप सभी का नाम बिल्कुल साझा किया जाएगा। चलिए, thank you and bye bye.